Hello guys, welcome to my channel. और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ how to use Telegram as a cloud storage. So guys, अगर आपको अपनी फ़ोन की किसी भी फाइल को telegram पर सेव करना है तो वो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सो गाइस, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना। सो गाइस, पहले मैं आपको बता दूँ कि telegram की जो स्टोरेज कैपेसिटी होती है वो अनलिमिटेड होती है। अगर आप व्हाट्सएप में ऐसा cloud storage यूज़ करेंगे तो उसकी जो स्टोरेज होती है वो टू जी बी की होती है। लेकिन गाइस, telegram में ऐसा नहीं होता। telegram की जो कैपेसिटी होती है वो हंड्रेड जी बी तक की हो सकती है। सो गाइस, अब मैं बताने वाला हूँ कि आप अपने telegram को cloud storage के जैसे कैसे यूज़ कर सकते हो अगर आपके मोबाइल की स्टोरेज कम है तो। सो गाइस, इसके बेसिकली तीन तरीके हैं। सो गाइस, सबसे पहला तरीका जो है वो है कि telegram में सेव्ड मैसेज को यूज़ करना। सो गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमने बहुत सारे मैसेज सेव किए हुए हैं। या फिर गाइस, अगर आपके पास वो ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आप यहाँ थ्री लाइंस पर क्लिक करके भी इस ऑप्शन को क्लिक कर सकते हो और ओपन कर सकते हो। सो गाइस, अब दूसरा तरीका है किसी भी बॉट को मैसेज करके। सो गाइस, हमने हमारा जो बॉट बनाया था आप उसके उसका यूज़ करके भी telegram को ऐसा cloud storage यूज़ कर सकते हो। और गाइस, तीसरा तरीका जो है वो है प्राइवेट चैनल क्रिएट करके। सो गाइस, अब मैं बताता हूँ कि प्राइवेट चैनल कैसे क्रिएट करना है। सो गाइस, इसके लिए आपको यहाँ पर पेंसिल पर क्लिक करना है। पेंसिल पर क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पर न्यू चैनल पर क्लिक करना है। न्यू चैनल पर क्लिक करने के बाद अब हम यहाँ क्रिएट चैनल पर क्लिक कर देंगे। क्रिएट चैनल पर क्लिक करने के बाद अब हमको यहाँ हमारे चैनल का नाम डालना है, तो हम डाल देते हैं। और हम यहाँ ऊपर राइट पर क्लिक कर देंगे। राइट पर क्लिक करने के बाद हमारे पास दो ऑप्शन हैं, पब्लिक चैनल और प्राइवेट चैनल। सो गाइस, अभी अगर आपको अपने लिए cloud storage के लिए चैनल बनाना है तो आप प्राइवेट चैनल बना सकते हो, अदरवाइज़ अभी मैं तो पब्लिक चैनल बना रहा हूँ। तो पब्लिक चैनल बनाने के लिए मैं वापस यहाँ राइट पर क्लिक करूँगा। राइट पर क्लिक करने से पहले हम यहाँ पर हमारा नाम डाल देंगे। सो गाइस, अब हम यहाँ ऊपर राइट पर क्लिक करेंगे। राइट पर क्लिक करने के बाद अगर आपको किसी को ऐड करना है तो आप यहाँ से कर सकते हो, अदरवाइज़ आप यहाँ नीचे से एरो पर क्लिक करके इस स्टेप को स्किप कर सकते हो। तो हम कर लेते हैं। सो गाइस, अब आप जैसा कि देख सकते हैं कि हमारा चैनल जो है वो क्रिएट हो चुका है। सो गाइस, इस तरह से आप भी अपना प्राइवेट चैनल क्रिएट कर सकते हो और telegram की स्टोरेज को ऐसा अपने मोबाइल की cloud storage यूज़ कर सकते हो। सो गाइस, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके जाना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लेना।